Hey guys, so finally Apple ने इडिया में लौंच कर दिया है, अपना Apple iPad Pro या फिर कह सकते हैं Apple ने लौंच कर दिया है अपना Apple iPad Pro 4th generation Guys, iPad की 3rd generation and 4th generation में काफी बड़ा डिफरेंस है, सिर्फ इस स्पैसिफिकेशन सी नहीं 4th generation के iPad में आपको features भी काफी अच्छी अच्छी मिलने वाले हैं, as compared to 3rd generation iPad तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, मेरे ना में प्रियास हो रहा है आपका अपना चैनल Beyond Screen So guys, basically iPad की स्रीज में Apple ने दो models लीज किये हैं, एक है 11th इंच iPad और दूसरा है 12.9 इंच iPad Guys, इन दो नों के पीछ में सिर्फ size and screen resolution का फर्क है, और guys थोड़ा पेंटर का भी डिफ्रेंस है, और बागी specifications कुछ कुछ सीमिल आ रहा है एक दूसरे से, तो guys सबसे पहले बात आते हैं इस iPad की design की, तो इस iPad में आपको मिलने वाला है glass front, aluminium back and aluminium का frame, साथ ये guys देखने में काफ जादा stylish भी लगता है, तो इसके Wi-Fi वाले variant का weight होगा 641 grams का, और इसका LTE यानि के 4G वाला model है, जिसमें आप 4G sim यूज कर पाएंगे, उसका weight होगा 643 grams का, तो guys इसी 12.9 inch वाले variant की बात, तो ये बात 11 inch वाले variant की, तो इसका Wi-Fi वाला model होगा, उसका weight होगा 471 grams, और जो Wi-Fi plus यूज काफ जादा slim होगा, तो iPad Pro की thickness है 5.9 mm की, जिसको अगर हम compare करें एक mobile से, तो ये उससे भी काफ जादा कम है, और जो Android मोईल होते हैं, उनकी thickness होते है 8 and 9 mm के करीब, बट इसकी thickness उससे काफ जादा कम है, मतलब ये उनसे काफ जादा slim है, साथी guys इस iPad को का जाता है, floating iPod, because guys ये iPad stand से connect हो जाता है, और उसके बाद एक PC की तरह काम करेगा, यानि एक laptop की तरह एक काम करेगा, साथी इसमें आप iPad भी यूज कर पाएंगे, साथी guys आप इसको stylus से भी operate कर सकते हैं, guys इसका stylus इससे Bluetooth की जरीए connect हो जाता है, और फिर आप उसको as a pen यूज कर पाएंगे, तो guys बढ़ते हैं इन दोनों iPad की display की ओर, guys iPad 11 में आपको मिलने वाली है 11-inch की liquid retina display, जबकि इसके दूसरे variant में आपको मिलने वाली है 12.9-inch की liquid retina display, guys 11-inch वाले model का resolution होगा 2388 x 1668 pixels का, जबकि 12.9-inch वाले variant का resolution होगा 2732 x 2048 pixels का, साथी दोने वारेंट में आपको मिलने वाली है 26 64 pixels की pixel density, और guys यहाँ पर आते हैं display के कास बात, इन दोनों वारेंट में आपको मिलने वाली है 120 Hz की refresh rate वाली display, जो कि आपको काफी कम devices में मिलती है, और यह guys पहला iPad से में आपको इतने ज़्यादे वाली डिस्पले मिल रही है, और guys अब बात आते हैं की performance की, जैसा कि आप जा आपको इसी भी Android phone से, तो उन से ज्यादा fast और उन से कहीं ज्यादा अच्छी performance आपको दे देगा, और इस processor के साथ आपको मिल जाता है, Apple 8-Core वाला GPU, साथी guys इसमें आपको मिलती है, iPad OS 13.4, जो कि अपग्रेडेबल होगी, iPad OS 13.4.1 में, तो guys बात आते हैं इनकी memory की, जैसे क होंगे 128GB internal storage plus 6GB RAM, and 256GB internal storage plus 6GB RAM, and 512GB internal storage plus 6GB RAM, and so उसका सबसे बड़ा variant होगा, वह होगा 1TB of internal storage plus 6GB RAM, यानि कि आपको RAM से ही मिलने वाली है, हर वालेट में, जो क्यों होगी 6GB की, बस internal storage का फर्क होगा, और guys इसका सबसे बड़ा variant होगा, जिसमें 1TB storage होगी, अगर इसको compare करें किसी पी दूसरे tablet से, तो यह कहीं जादा है, guys, Apple devices की दो सबसे जादा main highlighted चीज होती है, एक उनकी performance, एक उनका camera, तो जैसे कि मैंने आपको पहले बता है, performance तो इसमें आपको काई अची मिलने वाली है, अब बात करते है, इसकी camera की, so guys, back side में आपको मिलने वाले है, दो camera होग 12MP का wide angle camera, and 10MP का ultra wide angle camera, साथी आप कुछ में मिल जाता है, LiDAR sensor, basic LiDAR का मतलब होता है, light detection and ranking, यह एक तरह का special sensor होता है, जो कि 3D mapping करता है, और गाइसे sensor आपको help करेगा, काफी अच्छे portrait shorts लिने में, साथी यह camera report कर सकता है, 4K video at 60fps, और गाइस front में आपको मिलता है, 7MP का wide angle camera, जो के record कर सकता है, 1080p की video at 30 and 60fps, अब करते हैं बाद इनकी colors की, तो इसके 2 colors अविलेवल होंगे, जो कि होंगे silver and space grey, बात करते हैं, इसकी large specifications यानि इसकी battery, तो इसमें आपको मिलने वाली है, 9720 mAh की non-neverable battery, जो कि आपको काफी अच्छा power backup देदेगी, साथी इसमें आपको reverse charging मिलने वाली है, और far charging आपको इसमें मिलने वाली है, 18 watt की, और guys, Apple के दूसरे latest mobile की जैसे ही, इसमें आपको face ID मिलने वाली है, अब last में बात करते हैं, दो नो variant के price की, guys, इसका 11 inches वाला variant होगा, उसका starting price होगा, 71,900 रूपीज, जब कि इसके 12.9 inches वाले variant का starting price होगा, 85,900 कर दो, तराद कर दो, तराद का आपको